रुख करते हैं अगली खबर का। पंचकुला से haryana police में SubInspector की नौकरी लगवाने के नाम पर ठगी करने का मामला सामने आया है। पुंडरी से विधायक रणधीर गोलन के बेटे अमित ने पंचकुला के सेक्टर चौदह स्थित थाने में धोखाधड़ी की एफ I R दर्ज कराई है। जानकारी के अनुसार अमित ने उसके मामा के लड़के को एस आई की नौकरी दिलवाने के लिए बी जे पी किसान मोर्चा के सदस्य विनोद खर्ब को उनचास लाख रुपए दिए थे। दरअसल विनोद खर्ब ने एच एस एस सी के सदस्य से जान पहचान होने का दावा किया था, लेकिन भर्ती रिजल्ट डिक्लेयर होने के बाद जब कैंडिडेट का नाम नहीं आया तो अमित ने विनोद खर्ब से पैसे वापस मांगे, जिस पर विनोद ने उसे जान से मारने की धमकी दी। फिलहाल पंचकुला पुलिस ने पीड़ित की शिकायत पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
ऐसे लोग कई ठग तरह के लोग होते हैं और पार्टी को भी पता नहीं होता भाई वो करते क्या हैं। ऐसे ठग लोगों से सबको सावधान रहना चाहिए। मेरे साथ तो वो कर गया, लेकिन आगे तो यही है भी है सबको उनसे सावधान रहना चाहिए और पार्टी को भी उन पर कार्रवाई करनी चाहिए भी ऐसे ठग लोगों से जनता को बचाएं।
विधायक रणधीर सिंह जी हैं, उनके बेटे अमित से पैसे लिए हैं। विनोद खरब नाम के एक आदमी ने, पानीपत का रहने वाला है, इस छोटी नारा गांव का। तो इसने SubInspector की भर्ती के लिए जो आरोप लगाए गए हैं कि SubInspector की भर्ती के लिए इसने उनचास लाख रुपए लिए थे। ऑडियो में जो बातचीत है वो हमने अपना फाइल पे ली हुई है और आगे अभी इन्वेस्टिगेशन जारी है।